जय श्री कृष्णा दोस्तों, भक्ति ज्ञान उपासना चैनल में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, लपसी और तपसी की कहानी सुनने से भगवान की तपस्या का फल प्राप्त होता है। पूर्व समय में दो भक्त थे, एक लपसी था और एक तपसी था। तपसी तो भगवान की तपस्या करता था और लपसी सवा शेर की लपसी बना कर के उसका भोग लगा कर के खा लेता। एक दिन दोनों लड़ने लगे। लपसी बोला कि मैं बड़ा, तपसी बोला कि मैं बड़ा। दोनों अपने आप को बड़ा बता रहे थे। इतने में नारद मुनि आए और बोले कि तुम क्यों लड़ रहे हो? लपसी ने कहा कि भगवान, मैं बड़ा हूँ। तपसी ने कहा कि मैं तपस्या करता हूँ, मैं बड़ा हूँ। तपसी बोला कि मैं सारे दिन भगवान की पूजा करता हूँ। ये सुनकर के नारद जी ने कहा कि मैं तुम्हारा फैसला कल कर दूंगा। दूसरे दिन लपसी और तपसी नहाकर आए तो नारद जी ने सवा करोड़ की अंगूठी उनके आगे फेंक दी। लपसी का ध्यान उस अंगूठी पर नहीं गया। तपसी तपस्या करने बैठा तो उसे अंगूठी दिखी। उसने अपने घुटनों के नीचे दबा ली, तपस्या करने लगा। तपसी लपसी दोनों इस प्रकार से अपने अपने काम में लग गए। अब तपसी तो तपस्या करने लगा, अंगूठी को पैरों के नीचे लगा लिया और लपसी लपसी बना करके भगवान का भोग लगा करके खाने बैठ गया। इतने में नारद जी आ गए। दोनों ने पूछा कि कौन बड़ा है? तपसी ने कहा कि मैं बड़ा हूँ। नारद जी बोले, तेरा घुटना उठा, उसके नीचे क्या है? जैसे ही तपसी ने घुटना उठाया तो सवा करोड़ की अंगूठी निकली। तब नारद जी बोले, अंगूठी तूने चुराई है, तुझे तेरी तपस्या का फल नहीं मिलेगा। तब तपसी बोला कि हे मुनिवर, मेरी तपस्या का दोष कैसे दूर होगा? नारद जी ने कहा, रोटी बना कर के उसे बताया नहीं जाता, फल तूने लिया है, तू अपनी तपस्या का जय जय ढिंडोरा पीटता है। अब इसका फल यही है कि ब्राह्मण भोजन करा।
और उसके बाद में उनसे आशीर्वाद प्राप्त कर। अगर ब्राह्मण भोजन करा के दक्षिणा नहीं देते तो फल प्राप्त नहीं होता है। इसी प्रकार से तपसी ने उसी समय पर अपने प्रायश्चित के रूप में ब्राह्मण भोजन कराए, उनको दक्षिणा दी, अपनी क्षमा याचना करी। तभी भगवान ने कहा है, दिया से जिया जलावे तो फल तुझे मिलेगा। यानी कि भक्ति का प्रचार करने से तपस्या का फल प्राप्त होता है, भक्ति का फल प्राप्त होता है। सब व्रत त्योहार का फल जो है लपसी और तपसी की कहानी सुनने से प्राप्त हो जाता है। तब से लपसी और तपसी की कहानी सुनी जाती है। कहानी सुनने के बाद ऐसे कहे, लपसी को फल लपसी ना हो जाए, तपसी को फल तपसी ना हो जाए, मानी गाथा को फल हमको ही प्राप्त होवे। ये कृपा करके आशीर्वाद प्राप्त करना चाहिए। बोलो भगवान विष्णु की जय।